हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास फिफ्थ के विषय सामाजिक अध्ययन की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी ये वर्कशीट वीक नंबर वन के लिए है, जिसका टॉपिक है हमारी पृथ्वी। तो बच्चों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों, शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है बच्चों, रिक्त स्थान भरिए। क्या है? लगभग 4.6 अरब वर्ष पूर्व पृथ्वी गर्म के रूप में थी। तो किसके रूप में थी? पानी के और गैस के। तो किसके रूप में थी? गैस के रूप में। नेक्स्ट है, पृथ्वी धीरे धीरे ठंडी होकर पिघले हुए में सिकुड़ गई। तो पिघले हुए किसमें सिकुड़ गई? भूमंडल में, सौरमंडल में। तो भूमंडल में सिकुड़ गई। नेक्स्ट है, पृथ्वी पर जमी परत के कारण और बने। तो क्या क्या बने? महाद्वीप, महासागर, नदी और नाला। तो क्या बने? महाद्वीप और महासागर। नेक्स्ट है, लगभग 18 करोड़ वर्ष पूर्व के टुकड़े होने शुरू हो गए थे। तो किसके टुकड़े होने शुरू हो गए? तो पेंजिया के टुकड़े होने शुरू हो गए थे। नेक्स्ट है, महाद्वीप अभी भी धीरे धीरे रहे हैं। तो उड़ रहे हैं या सरक रहे हैं? तो महाद्वीप अभी भी धीरे धीरे सरक रहे हैं। अब बच्चों अगला क्वेश्चन है, महाद्वीप कैसे बने? तो बच्चों कैसे बने? लगभग 4.6 अरब वर्ष पहले पृथ्वी गर्म गैस के घूमते हुए गोले की तरह थी। बाद में वह धीरे धीरे ठंडी होकर पिघले हुए भूमंडल में सिकुड़ गई। फिर और ठंडा होने पर जमकर कठोर रूप ले लिया। अब पृथ्वी के ऊपर एक परत जम गई जिससे महाद्वीप बने। अगला क्वेश्चन है बच्चों, लाखों वर्ष पूर्व पृथ्वी पर केवल एक ही महासागर था, उसका नाम बताइए। तो बच्चों उसका नाम क्या है? पैंथलासा। नेक्स्ट है, लाखों वर्ष पूर्व पश्चिम पर स्थित एकमात्र महाद्वीप का नाम बताइए। तो मात्र महाद्वीप कौन सा था? पेंजिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, करोड़ों साल पहले भारत और एशिया महाद्वीप के टकराव से बने पर्वत का नाम बताइए। तो इसके टकराव से कौन सा पर्वत बना था? हिमालय पर्वत। अगला क्वेश्चन है, अपने घर के बड़ों से पूछकर लिखिए कि उनके आसपास की जगहों में क्या-क्या बदलाव आए हैं। तो बच्चे इसका आंसर है, पहले हमारे आसपास खूब पेड़ पौधे हुआ करते थे, लेकिन अब चारों तरफ इमारतें ही इमारतें दिखाई देती हैं। जनसंख्या में भी खूब वृद्धि हुई है। अब है बच्चों जीवन कौशल से संबंधित क्वेश्चन है, परिवार के साथ संबंध। प्रश्न है, अपने घर के बड़ों की आप किन किन कार्यों में मदद करते हैं, उनकी सूची बनाइए। तो बच्चों आंसर है, घर की साफ सफाई करने में, अपनी मम्मी की रसोई घर के कार्यों में मदद करने में और दुकान से सामान लाने आदि में मदद करते हैं। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.